कोई भी काम अगर आप बिनाश्वार्थ का करते हैं, तो जीवन में कभी दुख नहीं होगा। मंदिर में अगर आप अनाज चड़ाते हैं, आसपास के छेत्र में चड़ियों को अनाज देते हैं, तो जीवन में कभी भी दुख नहीं होगा। दूसरी महत्वपूर्ण बात यह है कि जब आप शुवा में उठते हैं, तो अपना दाया पाओं आगे बढ़ाएं और प्रिथ्वी मा को पढ़ाम करें और शिवलिंग का दर्शन करें, तभी आप उस दिन कारी की शुवात करें, चलते समय दर्वाजे पर एक चुटकी नमक रखकर आगे बढ़ें, आपको हर कारी में शफलता मिलेगी, और सबसे महत्वपुन बात यह है कि अगर किसी की मदद करते हैं, कोई कारी करते हैं, तो आप उन्हें निश्वार्थ भाव से करें, देखिए जीवन में, आप हमेशा आगे बढ़ते चले जाएंगे, धन्यवाद। हन्निवाद।